Namskar dosto, आज हम बात करने वाले हैं central sector scholarship scheme के बारे में। दोस्तों, central sector scholarship scheme के लिए आप लोग का ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया गया है। सत्र 2023-24 के लिए भी आप लोग का आवेदन शुरू हो चुका है और जो पिछले सत्र में यहाँ पे आवेदन किए थे उन सभी का रिन्यूअल के लिए भी यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया गया है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो है बहुत ही अच्छा स्कीम है दोस्तों, जिसके अंतर्गत की जो यहाँ पे कॉलेज में पढ़ने वाले या फिर यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पे लाभ दिया जाता है। किस तरीके से यहाँ पे लाभ मिलता है, किनको किनको यहाँ पे लाभ दिया जाता है, सब कुछ मैं आप लोग को डिटेल में बताने वाला हूँ। साथ में किस तरीके से आप लोग को Online Apply करना है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो नीचे आप लोग को जो है Subscribe का बटन दिख रहा होगा उसको दबाकर आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को Like और Share कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको वहाँ पे जानकारी मिल सकेगा और हम आपके लिए जो है इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को एक पेपर कटिंग दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे जो है एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है जो कि चौदह अक्टूबर को यहाँ पे जारी किया गया था। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि scholarship के लिए इकतीस तक रजिस्ट्रेशन। तो ये जो है आप लोग का सेंट्रल सेक्टर स्कीम के बारे में जानकारी दिया जा रहा है। यहाँ पे देखिए आप लोग को बताया जा रहा है कि सीबीएसई की ओर से प्रत्येक साल आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों को आगे की पढ़ाई के लिए scholarship दी जाती है। यानी दोस्तों यहाँ पे उन छात्रों को लाभ दिया जाता है जो आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं, यानी कि जिनका यहाँ पे पारिवारिक वार्षिक आय जो है वो कम होता है, उनको यहाँ पे लाभ दिया जाता है। यहाँ पे आप लोग का जानकारी दिया गया है कि इस छात्रवृत्ति योजना का नाम central sector scholarship रखा गया है। सत्र 2023-24 के लिए यूनिवर्सिटी और कॉलेज के विद्यार्थी 31 अक्टूबर तक एप्लीकेशन फॉर्म जमा कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन national scholarship portal के माध्यम से किया जा सकता है, यानी कि एनएसपी पोर्टल से आप लोग का ऑनलाइन आवेदन लिया जा रहा है और यहाँ पे इकतीस तारीख तक आप लोग का आवेदन होने वाला है। इकतीस अक्टूबर तक आप लोग Online Apply कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे देखिए आप लोग का बताया गया कि सत्र दो हज़ार बाईस तेईस एवं इक्कीस बाईस बीस इक्कीस और उन्नीस बीस के विद्यार्थी scholarship के रिन्यूअल के लिए भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कि आप लोग का रिन्यूअल भी शुरू कर दिया गया है, उसके लिए भी आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे शुरू हो चुका है। तो अगर आपने पहले लाभ लिया है तो अभी जो है आप लोग रिन्यूअल कर सकते हैं, अगर आपने लाभ नहीं लिया है तो अभी जो है आप लोग Online Apply कर सकते हैं। अब सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ कि जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है इसके अंतर्गत किनको किनको यहाँ पे लाभ मिलता है और किस तरीके से लाभ दिया जाता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको जो है एनएसपी का जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पे आना है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलता है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन। यहाँ पे जब आप क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे जो है एक स्कीम का नाम आप लोग को देखने को मिल रहा होगा, central sector scheme of scholarship for college and university student. और यहाँ पे जो आप लोग का आवेदन है वो इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक यहाँ पे होने वाला है। और यहाँ पे जो है इस स्कीम के बारे में सारा जानकारी दिया गया। और यहाँ पे गाइडलाइन में देखिए आप लोग को गाइडलाइन दिया हुआ है, इस पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से आप लोग का जो पीडीएफ है वहाँ पे ओपन होगा। हालांकि ये जो पीडीएफ है वो आप लोग का पुराना वाला पीडीएफ है, लेकिन यहाँ पे जो जानकारी है वो आप लोग का सारा कुछ सेम रहने वाला है, यानी कि जो पिछले साल आवेदन लिया गया था सेम आप लोग का सारा जानकारी यहाँ पे रहने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए स्कोप बताया गया कि कितना कितना आप लोग को लाभ दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग का जानकारी दिया गया कि ministry of education government of India on the basis of result higher secondary, यानी कि जो आप लोग का टेंथ में जितना नंबर आया हुआ रहेगा उस हिसाब से आप लोग को वहाँ पे लाभ दिया जाता है। और ट्वेल्थ जो बोर्ड एग्जामिनेशन होता है a maximum of eighty two thousand Fresh application per annum are provide for pursuing graduation, यानी कि अगर आप लोग ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो आप लोग वहाँ पे लाभ दिया जाएगा। और ऐसे में जो है लगभग बिरासी हज़ार जो नए छात्र हैं उन, उनको जो है हर साल इसमें लाभ दिया जाता है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे आप लोग का जो ग्रेजुएशन का कोर्स है उसको करने के लिए यहाँ पे पैसा दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप लोग को जानकारी दिया गया है कि अगर आप जो है पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो भी आप लोग को लाभ दिया जाएगा। अगर आप किसी यूनिवर्सिटी के माध्यम से प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हैं, जैसे कि आप मेडिकल या फिर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, तो उसमें भी आप लोग को वहाँ पे लाभ दिया जाएगा। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए एलोकेशन ऑफ scholarship के बारे में जानकारी दिया गया है, यानी कि इस scholarship का लाभ किनको किनको यहाँ पे दिया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि आप लोग का जो है स्टेट का जो पॉपुलेशन है उस हिसाब से यहाँ पे लाभ मिलता है और अट्ठारह से लेकर पच्चीस साल के जो स्टूडेंट होंगे उनको यहाँ पे लाभ दिया जाएगा। नहीं तो आप नीचे आइएगा तो एलिजिबिलिटी फॉर scholarship के बारे में जानकारी दिया गया है। तो कम से कम जो है आप लोग का अस्सी परसेंट नंबर आना चाहिए आप ट्वेल्थ में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि आप लोग का जो फैमिली इनकम होगा वो साढ़े चार लाख रुपए पर एनम, यानी कि हर साल जो है साढ़े चार लाख रुपए से कम होना चाहिए, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आप लोग का कोर्स के बारे में जानकारी दिया गया है किस कोर्स में आप लोग को वहाँ पे लाभ दिया जाएगा। उसके बाद थोड़ा बहुत और जो है इसके बारे में जानकारी दिया गया है क्या प्रोसेस रहने वाला है, तो प्रोसेस आप लोग का सेम रहने वाला है। जो आप लोग का एनएसपी वेबसाइट है इसके माध्यम से आप लोग का अप्लाई होता है, जो कि मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया है। उस पर देखें नीचे आप लोग का जो है रेट एंड ड्यूरेशन आप लोग को बताया गया है कितना आप लोग का पैसा दिया जाएगा और कितने सालों के लिए यहाँ पे दिया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए the rate of scholarship is twelve thousand, यानी कि आप लोग का जो पैसा है वो बारह हजार रुपये पर एनम, यानी कि हर साल जो है बारह हजार रुपये मिलने वाला है ग्रेजुएशन लेवल के लिए, यानी कि ट्वेल्थ पास करके आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो तीन सालों के लिए आप लोग को जो है बारह बारह हजार रुपये यहाँ पे scholarship दिया जाएगा और हर साल जो है आप लोग को scholarship के लिए रिन्यूअल करना होगा, तो आप लोग को वहाँ पे लाभ दे दिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए ग्रेजुएशन लेवल के लिए जो है फर्स्ट थ्री ईयर के लिए जो आप लोग का कॉलेज और यूनिवर्सिटी का कोर्स होगा उस हिसाब से आप लोग को जो है यहाँ पे लाभ दिया जाएगा और बीस हजार रुपये आप लोग को हर साल यहाँ पे दिया जाएगा। आप जो है पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल यानी कि पीजी लेवल का कोई कोर्स कर रहे हैं तो उसके लिए जो है आप लोग को बीस हजार रुपया सालाना यहाँ पे दिया जाएगा और ये जो है आप लोग को मैक्सिमम पाँच साल के लिए यहाँ पे मिलने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग वहाँ पे जानकारी दिया गया है। आप चाहें तो इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, थोड़ा बहुत और भी डिटेल आप लोग वहाँ पे दिया हुआ है, जो चाहें तो आप एक बार पढ़ लीजिएगा, लेकिन सेम जो लेकिन लगभग जो है आप लोग का यही जानकारी रहने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग वहाँ पे लाभ मिलने वाला है। अब अप्लाई किस तरीके से करना है, तो अप्लाई करने के लिए आप लोग को एनएसपी का जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पर आना है। इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में कमेंट में मिलेगा, तो वहाँ से क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। फिर यहाँ पे अप्लीकेंट लॉगिन का ऑप्शन है, अगर जो रिन्यूअल करना चाहते हैं तो यहाँ पे रिन्यूअल का ऑप्शन है, फ्रेश एप्लीकेशन, तो फ्रेश एप्लीकेशन पर जब आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आप जो नया रजिस्ट्रेशन है उसको आप यहाँ पे कर पाइएगा। यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है, नीचे जो है आप लोगों को न्यू स्टूडेंट रजिस्टर है का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ से आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। मैं जो है रजिस्ट्रेशन करके आपको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने जो है पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने में आप लोग का जो है बहुत टाइम चला जाएगा और वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने आप लोगों को सारा जानकारी दे दिया है। अगर आप जो है इस scholarship स्कीम में लाभ लेना चाहते हैं तो अभी आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।